अब्ञेसильно में ने ब्रेंद्स वोल्कम टो लेजल टीवी दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपका जोडिश का मेडिकल कैसा होता है उसमें क्या क्या चेक किया जाता है क्या क्या चेक नहीं किया वो भी आपकी six month की है लेकिन फिर भी आपका वहाँ पर medical एक बार किया जाता है तो वो आपका medical इसलिए होता है क्योंकि आपको joining time के बाद जब आपकी training कराई जाती है तो वहाँ पर आपकी अच्छी खासी आपको मैनत करनी पड़ती है आपको वहाँ पर physically अच्छे से prepare होना है आपको mentally prepare होना है तो इसलिए आपको वहाँ पर physically prepare होने के लिए कोई problem ना हो इसलिए आपका joining time पर medical किया जाता है आप suppose कीजे कि आगर आपके पैर में कोई चोट है या फिर आपके हाथ में कोई चोट है आपकी कबर में कोई चोट है तो आप physically अच्छे से प्रिपेर नहीं हो सकते आप बिल्कुल भी माँपर अच्छे से प्रिपेर नहीं हो सकते आप physical अपनी exercise नहीं कर सकते तो इसी को ध्य तो आपका सबसे पहले ECG जो आपका हो चुकाता चेक नहीं होता, Blood Test, Urine Test, X-ray, ECG, Eye Vision Test, Flat Foot, Knock Knee आपका चेक नहीं होता है, देखें जो Flat Foot है और Knock Knee है यह आपका exception है, यानि कि आपका अपवाद है यह depend करते हैं आपके चेक करने वाले officers पर कि वो आपका medical किस तरह से लेते हैं क्योंकि किसी-किसी ASC पर आपके नोकनी और Flat Foot भी चेक किये जाते हैं और किसी ASC पर आपके नोकनी Flat Foot चेक नहीं किये जाते हैं, तो यह उनके उपर depend है, अब देखते हैं कि हमारा वाँ पर चेक क्या-क्या होता है और क्या-क्या हमें उनकी सावधानी रखनी है, तो देखे, सबसे पहले जो आपके वाँ पर चेक होते हैं, वाँ आपके private part होते हैं, आपको ध्यान रखना है, आपको कोई उनमें परिशानी ना हो, उनमें आपको कोई scratch, फिर चोट बगएरा कुछ ना हो, बिल्कुल आपके ठीक हो, तो आपको कोई भी परिशानी नहीं ह Second है, आपका weight, तो weight भी आपको वाँ पर चेक कर लिया जाता है, आपका 1 käyt कंब भी हो सकता है, एकट जदा भी हो सकता है, तो कोई परिशानी नहीं है, लेकिन अगर इससे जदा हो, तो आपको बिल्कुल वाँ पर बाहर कर दिया जाता है, लेकिन फिर भी आपको अपना weight दे छेक होता है normal eye akan test होता है आपका noserament होता है और इएर आपकी अच्छे से बिल्कूल आपकी नॉर्मल यह देखे जाते हैं तो आय आपका vision टैस्ट नहीं होता आपका color blindness request भी नहीं होता बस आपका simply लिए टोर्स से देखा जाता है आपको कोई प्रोब्लम तो नहीं है बिल्कुल नॉर्मल तो इनमें आपको स्लेक्ट वहाँ पर कर लिया जाता है फॉर्थ नंबर पर आपको देखना है कि आपके शरीर में कोई चोट ना हो आपको ध्यान रखना है हड़ी में कोई प्रोब्ल तो आप बिल्कुल वाँ पर 100% आपको सिलेक्ट होने से कोई भी नहीं रोख सकता और देखिए कुछ सेंटर्स पर जैसा कि मैंने आपको बताया था कि exceptions होते हैं नोकनी, flat foot, weight और आख नाक कानी आपके चेक्ट किये भी जा सकते हैं और नहीं भी किया जा सकते हैं लेकिन फिर भी आपको उन पर भरोसा नहीं करना है आपको खुद का 100% देना है आपको बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना है जिससे कि उनको भी कोई परेशानी ना ह आपको बाहर करने में और आपको भी कोई परेशानी ना हो अपने फिजिकली ट्रेनिंग के दोरान आपको मैनत करने में क्योंकि अगर आपके शरी में कई चोट लगती है तो उससे प्रोब्लम आपको ही होने वाली है आपके ट्रेनिंग टाइम के दोरान क्योंकि वहापर आप physical exercise नहीं कर सकते, आपको फिर भी मापर जबरदस्ती करनी पड़ेगी, मैनत करनी पड़ेगी, आपके और भी से चोट लग सकती, आपको कोई भी परिशानी हो सकती है, तो इसलिए आपको खुद का ध्यान रखना है, कहीं भी जाना नहीं है, अपना जो भी आप अपना ध झाल